कि यहां पर चाय रख दी है और उसके बाद यहां पर मम्मी कर रही है भगवान की पूजा एक्चुली सुबह सुबह मम्मी का यही काम रहता है मम्मी नहाती है मम्मी काफीर करते हैं यहां पर चाई बॉइल हो गई है और आज हम जाना है सुसुराल भी मेरे उसके बारे हैं मैं बात करती हूं आपसे तो कि अदो कि अद्वो कि अदर्ब कि अद्वोड़ अभी टाइम डिला है एक्चुली हम लोग जा रहे हैं कहा अपी तो नहीं बतानी वाली हो और सब लुक साथ मैं मामी है माही है अथिक है और ये भी है अब जाने के बाद को कुछ भी होगा आज अब है अब ही तक तो बताया नहीं मैंने लेकिन अज बताने वाली हो भी बने वाला है वो तो घर पर जाने के बाद मिलती हूआ अपसे आप साथे ग्यारा बज़ा है और हम लोग बहुज गया यहां पर अच्छी वहां से लेट निकले थे बहुत जल्दी जल्दी किया फिर भी लेट होई गया बट अब साथे ग्यारा बज़ा भी कुछ भुआ है नहीं है वैसे दिने स्वीड बना दिया और यहां पर खेट के यह क्या है सोया बें किसको सोया बिन पता है पुरा अब इसे बेचना है और यह से अब नहीं देखा है ससराल होमटूर तो चेक कर ले ना डिस्क्रिशन बॉक्स में मैं उस वीडियो का लिक दे दूँगे आपके लिए और तयार है चल रही है हमारे खाना बनाने की तो चलिए मैं हेल्प करती हूँ थोड़ी से देदी को क्योंकि अभी बड़ी देदी रोटिया बना रही है और थोड़ी सब्सक्राइबर हो तो नहीं पता होगा आपको यह मेर बीच वाली देठानी को भी दिखा दोंगे ईच वाली ज्टानी ऑभी बीच में आयी थी घर पर तो अमीय डिटियला वगा तो यह को बता देतीव तो च्ल particular देखोटी सी किचन है हमारे और यहां पर हमें बैठने का निकली भी जगह नहीं है मेंसे किचन होते हैं और बाप रहे बच्चे कितना चिलना रहे हैं यहां पर क्या बन रहा है बताती हूं आपको यह बड़ों के लिए और वहां पर पकोड़ों के लिए और मम्मी बना रही है लोईया और यहां पर दीदी रोटिया बना रही है और हम लोग अभी फ्राइ करेंगे दो में फ्राइड अच्छा में ताले ने मलनाएं यहां पर पच्चे बहुत दाश्वर कर रही यहांपर खाना बन रहा था तो यह पापा के लिए बन रहा था अभी आप सोच रहे होगी कि पापा की ली क्यूं बन रहा था तो वो भी आपको आगे पता चली जाएगा कि पापा के लिए ये खाना सब कुछ क्यों बन रहा था तो ये सब कुछ पापा के लिए बन रहा था और मेरा पीरेट था तो इसी वज़े से ये सारा पूरा खाना पहले बना लिया मतलल थोड़ा थोड़ा पापा के त्टली के लिए और उसके बाद हम लोगों को खाने के लिए जब बनाना था तो मैंने थोड़ा सा हाद लगाया क्योंकि मुझे मेरा पिरेटा तो उसी Vac जैसे मैंने थोड़ी से हैल्प नखी बाद में फिर थोड़ी से हैल्प के और आज वैसे भी मेरा सेब्सक्राइब कुछ करने का मन् 늦ियरा था तो उनको भी पता है ठोड़ा सा प्राप्लिम होता है मुझे तो which as थोड़ी हेल्प की उन्हें और बस वही चल रहा है अभी खाना बनाना चल रहा है और आज के दिन ना बहुत सारे बढ़े पकोड़े और रोटी कोई स्वीट तो वह भी बनाया जाता है कड़ी यह सारी चीज़ें बनाई जाती है तो आज जैसे तेवार नहीं होता है उसी टा पकवान आज बनाये जाते हैं और अश्वीट में आज बना था गुलाब जामुन और यह सारी चीज़ें तो आप देखी रहे हो बस पापा की थाली निकाल रहे हैं और हां स्वारी इतना कुछ बता दिया मैंने बट आपको यहीं नहीं बताया कि क्या हुआ है और क्या नही तो actually मैं नहीं बताना चाहते थी मतलब बताना नहीं बट time आने पर बताना चाहते थी बट यहीं मुझे लगता है कि सही time है बताने का क्योंकि आज ऐसा दीन है कि आज बताना भी ज़रूरी हो गया था पिछले बार जब मैं आई थी ना तो उस time मैं आपसे share नहीं किया था क तो कि अगर बता आती ना तो बहुत से लोगों को ऐसा लगता कि मैं मतलब व्यूज के लिए कर रही हूँ या व्यूज के लिए सब कुछ बोल रही हूँ बता रही हूँ आपको तो यहां पर चल रहा है पापा को आपके साथ अच्छा नहीं लगता है क्या आपको कोई प्रॉब्लम है क्या पापा से यह सब कुछ कमेंट्स आ रहे थे और मुझे बहुत ज़्यादा परिशानी हो रही थी इससे तो फाइनली मैंने आज सोच लिया कि आपको बता दू कि क्या हुआ है पापा की हु लोग नहीं आये थे आपके लिए तो उसी टाइम यह सब कुछ हुआ था बट उसके बाद मैंने आप से शेयर नहीं किया मुझे आप से शेयर करना था इस टाइम बट ऐसे कुछ प्रॉब्लम हो गय थे उसके बाद हमारी तब्यद भी ठीक नहीं थी तब्यद भी खराब हो ही होगा पापा को देखा ही होगा उन्होंने बट जो जिन्होंने नहीं देखा है तो वह पिछले व्लॉग देख सकते हैं या तो अभी फोटो में देख लीजे आप क्योंकि अभी तो वैसे आपको वह देखने के लिए नहीं मिलेंगे आप ओल्ड व्लॉग में ही देख सक तो यहां पर दीदी को पूछा मम्मी ने बोला कि चलो करके इसी वजह से आई मैं और यहां पर पिछले मतलब तीन-चार मैने से लगाता है यहां पर वही चल रहा है सब मिलके मतलब घरवाले मिलके वह सब पूजा करते हैं खाना किलाते हैं और इस दिन न सब कुछ पकवान बनते हैं जो पापा को पसंद है वो भी और जो नहीं पसंद है वो भी मतलब वो सारी चीज़े बनती है और यहां पर पूजा की जाती है सब कुछ मिलके सब लोग मिलते हैं घरवाले पूजा करते हैं और पापा को पापा के पैर पढ़ते हैं और उसके बाद खाना खिलाते हैं यह सब कुछ इस दिन होता है तो यही सब कुछ होगा आगे मतलब सब लोग घरवाले करेंगे तो वही है आज और यहां पर आना हुआ तो इसी वज़े से मैंने सोचा चलो आपके साथ शेयर कर देती हूँ कि आज क्या है और इतने सारे लोगों की कमेंट्स आ रहे थे कि सब को सेपरेटली जवाब देना मतलब पॉसिबल नहीं हो पा रहा था तो इसी वज़े से मैंने सोचा चलो व्लॉग में ही आपके साथ शेयर कर देती हूँ और आपको बता देती हूँ कि पापा को हमसे कोई भी प्रॉब्लम नहीं था सब लोग बोल रहते कि आपसे कोई प्रॉब्लम होगा इसी वज़े से तो मम्मी यहां पर आई है पापा वहां पर नहीं आया है और पापा को आप लोग रखनी रहे हो मम्मी पापा को अलग अलग कर दिया है बहुत से सवाल थे तो मैंने सोचा चलो आपको जवाब देही देती हूँ फाइनली त पसंथा मतलब सीटी में नहीं इतना पसंथा और यहां पर हमारा खेट वगरा भी था तो इसी वज़े से पापा अभी तक खेट वगरा भी देखते थे बहुत सारी चीज़े से होती थी मतलब ऐसा निकी एकदम बुड़े हो गय थे या कुछ तो अच्छा से वह खेट वग अभी पापा नहीं रहे तो इसी वज़े से हम लोग मम्मी को साथ में वहां पर लेके गया है और अभी मम्मी वहां पर ही रहेगी हमारे साथ क्योंकि कभी यहां पर रहेगी मन नहीं लगा तो यहां पर रह सकती है कभी मन नहीं लगा तो बेटी के घर जा सकती है कभी मन नह तो तीन बेटे हैं उनके कही पर भी रह सकती है ऐसा कुछ नहीं है बट अभी फिलाल तो हम लोग हमारे पास ही रख रहा है वहाँ पर मन भी लग गया है ममी का अच्छे से अध्विक के साथ उनका मन लग गया है तो हमने सोचा चलो जब तक उनका मन है वहाँ पर रहने का है तो वही चल रहा है और आपने देखा यह कि ममी हमारे साथ अच्छे से रह भी रही है खुश भी आप लोग बोलते हो कि हमेशा सैड सैड रहती है ममी तो इसी कारण से तो ममी हमेशा सैसे नहीं थी बट इतनी जल्दी वह कवर भी नहीं हो सकती है ना आप देख सकते हो मत और दोए लोग समझो और इतने जादा आपलों करके परिशान करते हो ना तो आखिर में मुझे बताना ही पड़ा क्या रिजन है आप लोगों ने मम्मी को भी नहीं छोड़ा था क्योंकि ये कमेंट्स आ रहे थे कि आपके साथ हमेशा दुखी रहती है, हस्ती नहीं है आपके साथ कोई प्रॉब्लम होगा आपके साथ का ये वो मतलब मुझे भी बहुत जाथा बुरा लगता था ऐसे चीज़ों का, तो लेकिन आपको अभी बता दिया आप सुन लीजे, अभी I hope आगे से ऐसे कमेंट्स नहीं आएंगे और I hope आप समझोगे कि उनकी प्रॉब्लम क्या है हमारी प्रॉब्लम क्या है और क्या क्या चल रहा है हमारी लाइप में, तो बस यही है हम लोग खुश रह रहा है, खुश दिखा रहा है खुश रहने के कोशिश कर रहा है, मतलब ऐसा नहीं है कि एकदम से वही चीज़ लेके बैठ नहीं सकते हैं, मतलब सारी चीज़े छोड़ चाड़के वही चीज़े लेके बैठ सकते हैं तो लेकिन अभी उनकी एज भी हो गए थी पापा की ऐसा नहीं कि एकदम से वह बहुत यंग थे, बहुत एज हो गई थी उनकी बट एकदम से वह खटिया पर भी नहीं पड़े थे तो इसी वज़े से बस खाना निकाल रहा है और यहां पर परोस रहा है दिदी और मैं परोस रही थी बीच वाली दिदी कुछ तो भी निकाल के दे रही थी वहां पर तो यहां पर बस निकाल रहा है घर वाली थे तो इसी वज़े से ज्यादा लोग नहीं थे यह बच्चे हैं दो बड़े जो बच्चे दिख रहा है आपको वो मेरी बड़ी जठानी के है यह जो दो बीच वाली दिख रहा है यह वो पिंक कलर के टॉप वाली और इधर सोहम वो मेरी बीच वाली जठानी के बेटा है और आद्विक और माही मेरे तो ऐसी पूरी हमारी का और बस यहां पर सब लोगों का खाना हो गया था उसके बाद हम लोग लेडीज बैढ़ के थे खाने के लिए क्योंकि इनको डूटी जल्दी जल्दी कर रहे थे क्योंकि मुझे लगा था कि हमें इनके साथ ही निकलना है बट इनको बाद में दूसरे दिन भी आना था याने ब मतलब वह तो यहां पर घर पे नहीं होगा वह वहां पर मंदिर में जाके होगा तो उसके लिए तीनों भाईयों को मंदिर जाना पड़ेगा है और मैंने सच चलो आपको बता देती हो कि हम लोग यहां पर ही रहने वाले हैं आज मतलब आक्चुली कल भी पूजा है कोई पा चाएब बता हैं और आपको बाता देती हो आपको ना बताने के लिए स्वारी गाईस क्यूंकि मैं नहीं चाहती थी कि मुझे को यह से व्यूज गेन करने हैं या मतलब व्यूज की बीच करना है इसक्याक नहीं बताया तो बस बागी कुछ का प्रॉब्लम नहीं था बस टा पता देती हो कि क्या क्या हुआ है安全 हो मार fuk show months ऑपम सब्लइक के साथ हुए था वाउय wouldn't I still start a year करें कि तो चले फिर इसके साथ इस व्लोग को यही पे एंड करती हूं, मिलती हूं, अच्छे से नए व्लोग में आपसे आए, तिल दन बाबाय, टेक केर, और लव यू अल, बाई